हाई फ्रेंड्स हैपी होली टू आल आफ यू कैसे हो सब लोग कैसे होली मना रहे हो मेरे सब शेयर करो ना क्या है ना मेरा तोस्ट साधी के बात से मैं बैंगलोर में हूँ और इधर पे उतना जादा होली का महल नहीं है क्या है ओस बेंगल में मैं थी में इतना सा है और इधर पे इतना साह होली है मतलब समख चुके हो ना क्या कोई कोई लोK ऐसे कठख़ोकर में λέ होली मनाते हैं सारे-सारे लोग नहीं मनाते है जैसे नही रख जो लोग करनाटका का है वह लोग तो मनाते ही नहींignment समख सकता हो कि कितना कम है कोई कोई सोसाइटे में होली मनाते हैं ऐसा ही है बस लेकिन मैं जो बिल्डिंग में रहती हूँ अधर भी बहुत सारे लोग नहीं मनाते हैं नहीं मनाते हैं यही सोच लोग कि मनाते हैं यह तो मैं नहीं हो सकती हूँ तो पिछली बार भी मेरा ऐसा है चला गया और इस बार भ हम दोनों ने और उनका लंच पैक करके उनको आफिस बेज दिया है ऐसा ही है और में तो नहाद होके पोजा करके यह आप लोग सथ अभी बाते कर रही हूं क्या करूँ कोई भी मन तो दुखी है कि अले पाली है एक वाली के दिन सभी मन दिना मन घुला कहो जाता है मैं सबस्कि Co आ Ugh कि आज पी कर डिया रहते हैं यह जुद का मशना शल्य हमख एपया श नहीं है की मैं आप लोग साथ बाते क्तार कर लिए हो कि आप पीछकारी उससे भी कहलती थी और थोड़ा बढ़ा होने के बागा हम लोग शांत नीकतन जाती थी फूल फैमिली और अली के दिन मेरे पापा मेरा चाइल्ड हुट का बाद कर रही हूं मेरे पापा सुभा सुभा बजार चला जाता था और बार्केट से बहुत सारा कुछ azaar के लाइज सुबा उठकर बजाद चला जाता था और उडर से नहीं जालए जाता था और से मतान और दो तीन आटम की पषी लेकर आता से और मेरे मम्मी सारे की सारे को पकती भी बहुत ही अच्छा लगता था मेरे वाई होली मनाती थी होली के बाद सभी मिलकर लेकिन मेंlaw मे सारे कुछ होता था लेकिन इधर पर ऐसे ही हद्बेंट उपिस चला गया और मैं इधर पर हूँ सुभा हद्बें ने थोड़ा बहुत लगा दिया था तदर लेकिन वह तो नहाने के बाद चला गया क्योंकि वह बहुत बीजी रहता है कि ऑफिस जाना है फिर क्या थोड़ा ब क्या करते हैं तो आप लोग क्या कर रहे हो आज के दिन क्या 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 पर जा रहे हो क्या क्या खाना बना रहे हो सब कुछ मेरे सब क्या क्या कर रहे हैं आप लोग तो कि मैं तो ऐसे दुखी बैटी हूँ लेकिन नहीं नहीं बस दुखी क्यों बैटी हूँ लेकिन ओली का कि वहना दिन एन तेहर का दिन है ना फेस्टिवल का दिन हे चाय को फिर कमपलीछ दिन 아니면 बनाना झायो है गर कि ल首 कोह बनाओओंगी तो में भी बनाऊंगी तो उस में दो में की क्या दिन फिर प्रांचा के लिए य।meno जानते हो ना घुगनी बहुत यह लगता है मेरा तो एक पसंदितार रेसिपी है तो आज मैं बनाऊंगे घुगनी लेकिन नॉर्माल घुगनी फेस्टिबल के दिन वेंगवाली होकर नहीं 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 यह तो नहीं हो सकता तो क्या करूँ कुछ ना कुछ तो चाहिए ना तो फालक पूरी बन जायए तो ज एक हैस लगेगा भुगनी के साथ बालः पूरी अच्स लखाना थारका पाल पूरी Enfin आ झाथ लेका याज कई वतला सा ठर्जोनी वह पंबस अबिकल सिक्वाई है उच्ड़ पिन का जिकल मिमें। क्या बनाएंगे चिकन गुगनी उसके साथ साथ पालग पूरी और आप लोग को दिखाऊंगी आप लोग को साथ शेर में दरूगनी तो रहेंगे मेरे साथ चलो बनाते हैं चिकन गुगनी और पालग पूरी अपिसली हा्टी होली एक चिकन घुगनी पनाने के लिए में लिए मटर यह ना ग्रीन करल का अ अक्षर नहीं लेगते थो मैंने घ्रीन कर लड़ का मटर यूज में अ उसके साथ में लिए एक अंड और ऑर 100 gram चिकन यह बोन्लेस विदलेस जो आपका पसंद हैं वह उसकी ही ज लोग क्या करते हैं एक बार चिकन से बनाते हैं एक बार अंडी से बनाते हैं लेकिन में मिक्स करके बनाते हैं दिखाती हूँ कितना अच्छा टेस्ट आएगा आप लोग एक घर में जरूर ट्राय किजिए आप लोग को भी पता चल जाएगा और उसके सा ते सात मैंने लिया है एक उनियन उसको भी चौप्ट कर लिया है एक टमाटर उसको भी चौप्ट कर लिया है एक एक बेड ही लीप्स, रेड चिली और उसके साथी साथ लिया है जिंजर गर्ली का पेस्ट, नमक, हल्दी पाउडर, जीरा, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, जीरा पाउडर, और मैं ये गुगनी बनाऊंगी, मस्टर्ड ओयल से एक बड़ से ट्राइकर देखिये ना कैसा लगता है, मैं तो मस्टर्ड ओयल से गुगनी बनाती हूँ और बहुत ही अच्छा लगता है, तो चलो भणा बनाती है गुगनी, तो उसके लिए फस्ट में मैं ले लूँगी, ऐ कूकर और उसके अंदर डाल दू आधा कटोरी भी डाल देता है ऐसे अगर बॉयल करोगे ना तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा कई कबर हम लोग सोचती हो कि कितना जाधा पानी चाहिए तो ऐसे मेजर्मेंट कर लिजिए एक कटोरी मतर है तो देड़ कटोरी पानी चाहिए और मतर बॉयल करने का टाइम अधिन में थोड़ा सा नमक डाग दूँगी उसके साथ इसाथ थोड़ा सा ओएल जाए और अभी इसको ना चैसे साथ सीटी लगा लीजिए तो मैं इसको सीटी लगा के बॉयल करके मिलती हूँ देख लीजिए मतर हमारा पूरा के पूरा बॉयल पोगया है देख लेजिए मतर पूरा के पूरा गल जाते है तो अच्छा नहीं लगते ऐसा ही अच्छा लगते इसलिए मैंने चार सीटी लगाई थी तो चलो अभी मसाला तैयार करते हैं तो नी बनाने के लिए मैंने यह कडाय चड़ा दिया है और अभी उसके अंदर डालना है ओएल और तो ऑईल थोड़ा से ज्यादा ढालिए ऐसा नहीं है कि बहुती कम डला हैं ऐसा नहीं है थोड़ा से ज्यादा ढलिए और फुरफा कि हो गररम हो गिया है इसके में जालना है रस्ट में जीरा और इसके साथ ही साथ जाल देजिए डेलिप्स रेट प्ली और अभी एट कर देजिए चिकन के पीसे ने खेड़ चोकर टंगा है में में जालने गया का देजिए इस किल देली माश्ट , गशे वेडिकिया कहाईन के इसके नहले में कीसे बहुत्तकर से फिष्कार्धा कहें पीड़क स сбण प्रिकन को फूर अप्राइ कर लेती हूं और अभी एक करना है करना ने जकशिए और तकान Anda प्रिकना जो आपकीозможно है करना ङर्था भाले अवीशता रखी प्रिक्सेटा परिकनान में पराइवात कर देड़े नहीं अर्गा क जाए जाने विसी क्राइव ने लिए्टाइ। रखाल फुस्टार पज़ दाला गही है कि अधिकेन गुवनी ना कोलकाता के कोलकाता क्या वोल्ट वेंगल के फेमा स्टीज पूड है मैं तब चिकेन गुवनी के अंदर थोड़ा तक तुइस्ट देने के लिए एक भी आड़ कर दूनी उससे ना बहुत अच्छा एक पेस्ट आ जाएगा और अभी धग के थोड़ी दिर के लिए पकाईए अधिए पांच मिनिट बद चेक करेंगे देख लिए पांच मिनिट हो गया है और मसाला ना वक तक तुका है और के निकल रहे हैं देख लिए और अभी इसके अंदर आटे में तमाटे में इसके पांटे करना है और बट लेस्ट उनका पेस्ट आपसा दीजिए और सारे मसाले को अधर मिला देखें और फिल से ढटके पांच में के लिए तमाटर को और सारे मसाले को पतने के लिए टाइम देखें ये शिदिसे आप मसाला हमादा पुरा के पुरा पष्कास देए यार्गे इस्टे आंदर ये इसके देना है रिए धिलिग ऑुदर इसको भूदर पे जिए पांदा इसके अ यह बिंटने जैर नहीं साथ इस अधे पाउर नहीं आती है यह अधीरा पाउर ने नहीं आती है यह यह करते हम यह जीडाएंगर और सारे के सारे को मिला कर बर्मिला लेजिए अच्छे और तीट से दो मिनट के लिए सारे के सारे मसाले के साथ ये पकने के लिए के दो मिनिट टाइम देखके देख लिए दो मिनिट हो गया और सारे के सारे मसाले के साथ और निकल रहा है अब बहुत ही अच्छा एक खुश्बू भी आ रहा है और इस स्टेज में आट कर दीए थोड़ासा पानी इससे क्या हो जाएगा ना चिकन भी आमारा पुरा पुरा बॉल हो जाएगा क्योंकि मैंने को बॉल चिकन नहीं लिया है थोड़ासा पान याट करते है इसको एक उबाल आने तक वेट कीजिए ताइम दीजिए फाइब मिनिट्स देख लिए पान में यामारा उबाल आ गया है अच्छी किन भी हमारा पक्ता तयार है इसको एक बार मिला लेती हूँ आशे इतना अच्छा एक खुरूबा रहा है ना कि क्या बताओ बहुत अच्छा लगता है मेरे को और इस स्टेज में अभी एट ट्विस्ट एक को मैं बुर्जी नहीं बनाऊंगी इस टाइम में इस स्टेज में ऐसे एक को तोड़कर इस स्टेज में एड़ करते हैं देख लिया ना इस तरीके से एक बार बना कर देखिए बहुत ही अच्छा लगएगा एक को ऐसे मिक्स कर लीजिए अच्छा बुर्जी तो सभी बनाते हैं लेकिन कुछ नया टूइस्ट चाहिए ना और नया नय एक्स्प्रिमेंट करने में में मेरा बहुत ही पसंद आते हैं एक्स्प्रिमेंट नहीं यह तुम्हें बहुत बार बना चुकी हो मेरा घर का सभी का बहुत ही पसंदीता आइटिम है ऐसे ला लेजिए और अभी आड़ कर देंगे करने के बाद एक बार मिला लेजिए आप लोगों को पसंदे तो आट किजिए अगर पसंद नहीं है तो आट में आट किजिए लेकिन यह देने से बहुत ही अच्छा एक कलर आता है मेरा बहुत ही पसंदीदार है इसलिए में आट कर दिया और अभी इस को फिर से ढखके पकने के लिए दस मिने टाइम लिए देख लिजिए मेरा एक चिकन गुगनिया भी बन रहा है देख लिए कितने अच्छा लग रहा है न और इसके अंदर भी आट कर दूंगी जरम मसाला अब थोड़ी दिर सुखने का पोट देजिए बस दो मिनिट देख लिजिए मेरा घुगनिया भी बन कर रहे है जरुआ हो गया कि अच्छा लगा आए ना बहुत अच्छा अच्छा लगा आ गया है तो अभी में इसको साथ कर दूंगी चलिए साथ करते हैं जेख लिजिए मेरा चिकन गुगने वी रेडी है इसको में अभी अपड़से थोड़ा सा गांडिश कर दूंगी तो अबासा तोड़ा सा ओनियन अच्छा अच्छा लगता है टेस्ट तोड़ा सा दूकंबर अच्छा देख लिजिए और उपर से निम्बू का जूस यह चाहिए चाहिए और देख निम्बू का जूस यह तो कंपेक नहीं होगा और उपर से एक निम्बू का स्लाइस ऐसे देख लिजी है कि यह मेरा चीकेन गुञनी विरेडिया ऐंड साब्द कैसे लगा मेरे रेचीपी फूरी बणने के लिए मैंने ले लियाए फ्रेश पालक उससके साथी साथ मैंने लिया है आटा यह होगा साथ हे साथ मैं चाहिए थोड़ा से बेशन, थोड़ा से एक चम्मच के करीब सूजी, अजवन, शॉल्ट और ऑईल, फस्ट में पालक का एक पेष्ट बना लेना है, उसके लिए में एक मिक्सर ब्रेंड़ जाल ले लोगे, मदाने के लिए ना फस्ट में तालक को ले लिए और ऐसे बारीख काट लिजिया वह बहुत ही घुल करेगा इस तो अभी जाल जिए और उसके अंदर डाल देजिए पुरब पुरा पालक कि अबढ़ दीजिए और इसके अंदर ही याट कर दूंगी में नमाख और साथ ही साथ थोड़ा सा पानी थोड़ा सा पानी तो अभी इसका प्रेस्ट बना लेती हूँ देख लिए मिक्सिक में बस एक मिनिट के लिए मैंने चला लिया है और इसके अंदर अभी डाल दूंगी अजवन इससे ना अजवन की बहुत अच्छे खुश्बू आएगा थोड़ा सा क्राश भी हो जाएगा तो इसलिए इस स्टेज भी में याट कर दो और फिर से एक बार में मिक्सर ग्रांडर चार में चला लूंगी देख लिए यह पेस्ट हमारा बन गया दो तैयार कर लेते हैं उसके लिए मैंने आटा का बोल ले लिया है और अभी इसके अंदर डाल दूंगी सूजी सूजी डालने से बहुत क्रिस्पी बनता है बहुत टेस्टी लगता है प मिक्स कर देजिए और आट कर देजिए बेसन तू हंडड़ ग्राम मैंदा के अंदर तू टी स्पून तू टी स्पून बेसन एंड टू टी स्पून सूजी ऐसे मिक्स कर देजिए तो देख लिजिए इस सारे के सारे टास्ट पार्टिकल्स जो थे लोग को मिक्स कर लिया है और अभी इसके अंदर आट कर देंगे यह पालक के पेस्ट जो मैंने तयार कर लिया था इस डूना थोड़ा सा सकती बनेगा नरम मत बनाइए थोड़ा सा सकत बनना चाहिए मिक्स कर लिजिए सारे के सारे को देख लिजिए मैं बिल्कुल पानी नहीं यूज कर रही हूँ बस ऐसे इसको गूंद लिजिए क्योंकि पालक का टेस्ट आना चाहिए पालक पूरी में तो इसको और लोना हमारा थोड़ा सा सकती जाए तो इसको ऐसे तैयार कर लिजिए ऐसे तैयार कर लिजिए देख लिजिए इसके उपर से थोड़ा सा ओयल लगा दीजिए इसको ओयल से और एक बर चिकना कर लिजिए इससे पूरी बहुत ही क्रिस्पी बनेगा और फुला फुला बनेगा बहुत ही टेस्टी बनेगा इससे एक बार चिकना कर लिजिए और इसे तो दोना पा मारा भुटा देख देख जिए के सेट होने के लिए तो 20 विनिट टाइम दीजिए 20 विनिट हो गया आटा भी हमारा सेट हो गया है देख लिजिए इसको में और एक बार आपके कमाद से इसको ना भी ऐसे लंबा कर लिजिए फस्ट में ऐसे लंबा करने के बार ऐसे लोया तैयार कर लिजिए ऐसे एक-एक करके लोया तैयार करना है पूर्या आप अपने हिसाब से बनाए है कितना बड़ा और कितना चोटा या आप अपनी पसंद दो सर बनाए है ऐसा कोई शेप नहीं है कि यह साइज में बनाना पड़ेगा यह सब कुछ भी नहीं है लोग यह तयार कर लेजिए फास्ट में कर लेजिए अब भी हाथों की मजश से इसको पूरा के पूरा गोल गोल शेप देजिए तो मैं सारे के सारे को तयार कर लेती हूँ मैंने सारे के सारे लोग यह तयार कर लिया है अभी इसको बेल कर तयार करना पड़ेगा एक लोग ले ले लेजिए इसको ऐसे फस्ट में एक बार बेलने के बाद ऐसे थोड़ा सा ओईल लगा देजिए और फिर से बेल करते यार कर लेजिए तो एक हमारा बन गया मैं दूसरे को तैयार कर लेती हूँ इसको क्टर लेक बार करको लेखेँ विए प्रेकर छुछ लेती हूँ दिए लेकर इसको क्टर लेखेँंगे डैडेज़ रसे नहें भाद कर लेकर लेखेँंगे टार प्रेय। कि अज़िए दुस्रे भी मनें तेयर हो गया है मैं और एक को तेयर कर लेती हूं आसा को आसा आया है अ जाजा है आसा को लेका और एक कि आ आसे साल कि आ पशांट को बता कि आ आता है केल कर तेयार कर लिजिए चलिए अभी ओयल चड़ाते हैं मैंने ओयल चड़ा दिया है और गरम हमारा हो गया है और अभी पूरिया देने की बारी ऐसे देजिए एक पूरिया कि अध़ी अधिया आधि अधिया आधिया अधिया आधिया अधियर इसे पका लिजिए इतना क्तित फूल जाजेखे जाखे जाजे जाजे तो नाजेखे जाजे कर लेजे दूस्टे साइड, दोनों साइड भी ब्राउन ड्राउन रैडिश होना चाहिए तब समझ लेना कि पूरिया हमारा फ्राइफ हो गया है जैसे नुदकंग कर लिजिए देखि कि रूपार गया है कि अच्छा लग रहा है ऐसे साले के साले को तयार कर लीजिए तो इसको मैं निकाल लेती हूं और दुस्ट को दे दिया कि देख लिए इसको भी ऐसे पलट दीजिए देख लिए कि अच्छे से पूल रहा है अच्छा है लेसो कि अच्छा है ये पुरिभ या मर र Favorी हो कि देख बहुरतucks बहुर सकतेर है देख लेजिए कितने अच्छे सफूल रहा है जो लोग पालक खाना पसंद नहीं करते हैं ऐसे बच्चे लोग उन लोग को ऐसे अब लोग खिला सकते हो तो यह हमारा हो गया ऐसे में सारे के सारे पूरी को तैयार कर लेती हूँ देख लिजिए बन गया मेरा पालक पूरी सारे के सारे कितना फुला फुला बना है देख लिजिए यह हमारा रेडी अंड सब्ड अभी हम लोग दिनर करेंगे तो कैसा लगा मेरे यह ब्लोग अगर मेरा यह वीडियो आप लोग को पसंद आए तो एक लाइक करना शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना तो आज के लिए इतना ही तिल दिन टेक क्यार बाई बाई झाल बाई